तो यार स्वागत है एक फ्रेश वीडियो में। तो मेरा नाम है यार Vansh verma, मैं Dtu में first year student हूँ सीओई ब्रांच का। आज यार इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले होंगे, अगर आप 11th और 12th के स्टूडेंट हो और आपने 11th 12th में सीएस ऑप्ट नहीं करी है, कोई और सब्जेक्ट ऑप्ट करा है, कोई लैंग्वेज, कोई फिजिकल वो ऑप्ट करा है, और आपने सोच रखा है कि हमें कॉलेज में जाके भैया सीएस ही चाहिए, कंप्यूटर साइंस ब्रांच ही चाहिए, तो क्या आपको डिफिकल्टी आने वाली है, कोई प्रॉब्लम आपको फेस करनी होगी, या कुछ ना कुछ आपके जो पीयर प्रेशर है वो आने वाला है, अगर आपके दोस्तों ने ले रखी है तो कुछ ज़्यादा ही आगे चले जाएंगे क्या, वो सब डिस्कस करने वाले यार इस वीडियो में, तो बने रहिएगा। तो यार सबसे पहले मैं सबसे बड़े क्वेश्चन का आंसर दे देता हूँ, वो है नहीं, नहीं होने वाली कोई प्रॉब्लम अगर आपने फिजिकल या कोई और लैंग्वेज ली थी 11th 12th में। तो यार अगर मैं अपना एक्सपीरियंस बताऊँ मेरे साथ कैसा हुआ, तो यार अपन के साथ क्या था, जो हमारा पहला सेमेस्टर हुआ ना, उसमें हमारे पास थी मैकेनिकल। अब मैकेनिकल थी और कोई कंप्यूटर का सब्जेक्ट नहीं था, तो मेरा जो 3 महीने का टाइम था फर्स्ट सेमेस्टर, उसमें मैंने सी प्लस प्लस के बेसिक्स पढ़ लिए थे, जिसमें जब मैं सेकंड सेमेस्टर में गया, मेरा अभी सेकंड सेमेस्टर चल रहा है और करीब एक हफ्ता हुआ है उसका, तो मेरी जब पहली क्लास हुई ना, तो मुझे एज सच कुछ ज़्यादा प्रॉब्लम आई नहीं। प्रॉब्लम बस इतनी सी थी, जो मुझे सी प्लस प्लस है उसे सी में कन्वर्ट करना था। अब यार अगर टाइम की बात कर ले तो तुम किस टाइम पे सीख सकते हो, तो यार मैं एक एकदम मेन जो बोलना चाहूँगा वो है, अगर आप मेंस की तैयारी अभी कर रहे हो तो सिर्फ मेंस पे फोकस करो, अभी प्रोग्रामिंग मत करो। क्योंकि जब मैं मेंस की तैयारी कर रहा था तब मेरे दिमाग में भी यही था, क्योंकि मेरा यार यही था कि अपन को यार प्लेसमेंट चाहिए, और जितनी तेज़ी से आजकल जॉब जो IT sector में बढ़ रही है ना, उतना किसी में नहीं है, तो प्रोग्रामिंग तो भैया बहुत ज़रूरी है। तो हमारे दिमाग में भी यही था कि अगर प्रोग्रामिंग है तो ज़िंदगी है, तो मेंस के साथ साथ अपन प्रोग्रामिंग करते हैं। पर यार मैं अगर अपना बताऊं तो मेरा कोप अप नहीं हो पाया था, मेरे मार्क्स डाउन हो गए थे, तो हमने प्रोग्रामिंग छोड़ दी थी, हमने सिर्फ मेंस पे ध्यान दिया था। मेरा भी यार वही बोलना है, सिर्फ मेंस पे ध्यान दो, एडवांस पे ध्यान दो। अगर आप सिर्फ मेंस कर रहे हो तो मेंस से काउंसलिंग तक जो पहला दिन होने वाला है कॉलेज का, उस पर आपके पास बहुत टाइम है, मतलब बहुत ज़्यादा। आप सी प्लस प्लस या सी कोई सी भी लैंग्वेज इसमें सीख सकते हो। एडवांस टारगेट कर रहे हो यार, फिर भी आपको फर्स्ट सेम और काउंसलिंग में काफ़ी टाइम मिलने वाला है, तब भी आप ये पढ़ सकते हो। तो जहां तक बात कर लिया है प्रॉब्लम्स की, तो प्रॉब्लम आने वाली है सिर्फ साइकोलॉजी प्रॉब्लम। मतलब, मतलब यार कुछ दोस्त होंगे तुम्हारे जिसने पेड कोर्स ले रखा होगा, किसी किसी ने यूट्यूब से कर रखा होगा, तो किसी किसी ने 11th 12th से ही सीएस पूरी कर रखी होगी। अब यार तुम्हें क्या लगेगा कि भैया उसे तो मेरे से ज़्यादा आता है, जो कि यार ऑब्वियस है उसे आता है। क्यों? क्योंकि उसने मेहनत करी है, और ये डिफरेंस ना तुम्हें फर्स्ट क्लास से दिख जाएगा। पर, पर घबराने वाली बिल्कुल बात नहीं है, क्योंकि यार जब मैं ऐसे पढ़ता था ना मेंस, तो मुझे भी लगता था कि यार प्रोग्रामिंग कितना टफ है, कितना कितना उसमें मतलब क्या क्या हो जाता है। पर जब मैंने खुद करा ना तो ऐसा कुछ टफ नहीं है। अगर तुम 1 से 2 महीना भी दोगे ना तो तुम्हारे बेसिक्स बहुत अच्छे हो जाएंगे, विद क्वेश्चंस, क्वेश्चन के साथ साथ बहुत अच्छे बेसिक्स हो जाएंगे।
बल्कि यार जो आजकल के स्कूल्स है ना, उसमें थोड़ा बहुत मैं देख रहा हूँ कंपलसरी सा होता जा रहा है कि पाइथन पढ़नी है। और जैसे कुछ कुछ गवर्नमेंट कॉलेज है, ज़्यादातर गवर्नमेंट कॉलेज जैसे मेरा है Dtu, उसमें यार सी पढ़ाई जाती है, कई में यार सी प्लस प्लस पढ़ाई जाती है। तो एक तरह से वहाँ से तो कोई एडवांटेज मिल ही नहीं रही है, क्योंकि पाइथन से सी प्लस या प्लस या सी में कन्वर्ट करना हो ही नहीं सकता, नहीं हो सकता, पॉसिबल नहीं है। अगर तुमने सी प्लस प्लस पढ़ रखी है तो तुम सी में कन्वर्ट कर सकते हो, सी पढ़ रखी है तो सी प्लस प्लस में कन्वर्ट कर सकते हो, पर पाइथन से नहीं कर सकते। पर कुछ कुछ कॉलेज हैं जैसे Iiiitd दिल्ली, जिसमें पाइथन पढ़ाई जाती है। लास्ट में यार सम अप कर देते हैं, जो मैंने बताया जो प्रॉब्लम होने वाली है, काफ़ी कुछ बड़ी प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। थोड़ा बहुत यार पीयर प्रेशर आएगा कि तुम्हें नहीं आता, पर तुम वो सीख लोगे, थोड़ा टाइम लगेगा तुम वो सीख लोगे, तो घबराने वाली कोई प्रॉब्लम नहीं है। और यार जाते जाते मैं जो हर वीडियो में एक ही बात बोल रहा हूँ, मेंस पे फोकस करो। अब यार करीब करीब एक महीना रह गया है, जितनी मेहनत हो सकती है यार पूरी कर दो। जितना अच्छे कॉलेज में जाओगे ना उतनी ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ मिलेंगी। मैं यार Dtu में गया हूँ, Dtu में हद भर के अपॉर्चुनिटीज़ है। ऐसे यार और अच्छे कॉलेज में जाओ और अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ मिलेंगी। एक महीना बचा है, रिवीजन करो, मॉक टेस्ट तो पूरी जान लगा दो, फोड़ दो मेंस। तो मिलते हैं यार नेक्स्ट वीडियो में, गुड बाय। ठीक है, हैश इंक्लूड उसने बिना देखे मैम का लिख दिया, पर यार ऐसे तुम्हें कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली। क्यों? क्योंकि यार अगर तुम अच्छी तरह से पूरी मेहनत से अगर।